जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोस्ट अवेटेड आईपीओ में से एक NTPC Green Energy के आईपीओ के बारे में। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इस आईपीओ के शेयर होल्डर कोटा के बारे में। बहुत सारे लोगों को इसमें कंफ्यूजन है। उसके बाद हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करेंगे, फिर इसके आईपीओ की डिटेल्स, कंपनी क्या बिजनेस करती है, इस इंडस्ट्री में क्या फ्यूचर है, कंपनी के की फाइनेंशियल्स एंड फंडामेंटल्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे और मेरा क्या ओपिनियन रहने वाला है, अप्लाई करना चाहिए या नहीं, लिस्टिंग गेन के हिसाब से एंड लॉन्ग टर्म के हिसाब से लास्ट में इसकी बात करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। नाउ सबसे पहले हम इसके शेयर होल्डर कोटा की बात करते हैं। देखिए, कंपनी ने जो अपना आरएचपी है यानी रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है वो यहाँ पे 13 नवंबर को फाइल कर दिया था। अब ये जो है कंपनी अचानक से अपना फाइल कर देती है। अगर आपके डीमैट अकाउंट में इस डेट से पहले यहाँ पे एनटीपीसी जो इसकी पेरेंट कंपनी है उसका शेयर है तो आप इस आईपीओ में शेयर होल्डर कैटेगरी में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे। जब कंपनी ने अपना डीआरएचपी यहाँ पे फाइल किया था एक दो महीने पहले, मैंने इसका अपडेट यहाँ पे Telegram पे भी कर दिया था कि आप इसका एक शेयर यहाँ पे लेके रख लो अगर आपको फ्यूचर में शेयर होल्डर कैटेगरी में अप्लाई करना है तो आप हमें Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। इस तरह के IPO and finance related updates आपको वहाँ पे मिलते रहते हैं, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं आप शेयर होल्डर कैटेगरी में मैक्सिमम कितने लॉट अप्लाई कर सकते हो। शेयर होल्डर कैटेगरी में आप मैक्सिमम 13 लॉट तक अप्लाई कर सकते हो, यानी 2 लाख के अंदर उसका अमाउंट होना चाहिए और इसका अलॉटमेंट जो है वो यहाँ पे प्रोपोर्शनेट बेसिस पे होता है, यानी जितने ज़्यादा लॉट आप अप्लाई करेंगे उतना ज़्यादा आपका चांस रहेगा यहाँ पे अलॉटमेंट मिलने का। हालांकि पूरी 100% गारंटी तो यहाँ पे भी नहीं होती है, अगर बहुत ज़्यादा सब्सक्रिप्शन यहाँ पे आ जाता है तो लॉटरी जैसा ही सिस्टम यहाँ पे हो जाता है। एंड अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं एंड आपके पास सिर्फ एक ही लॉट में अप्लाई करने के पैसे हैं और आप एलिजिबल हैं शेयर होल्डर कैटेगरी में अप्लाई करने के लिए, तो आपको शेयर होल्डर कैटेगरी में अप्लाई करना चाहिए क्योंकि उसमें अलॉटमेंट के ज़्यादा चांसेस होते हैं। चलिए अब हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करते हैं। तो इसका करंट जीएमपी यहाँ पे 1% के आसपास चल रहा है। 3-4 दिन पहले इसका जो जीएमपी है वो 8 से 10% के आसपास चल रहा था, पर वो अब कम होते होते 1% पे आ गया है। देखिए जो मार्केट का सेंटीमेंट है वो भी हमें पिछले काफ़ी टाइम से नेगेटिव देखने को मिल रहा है, तो इसकी थोड़ी बहुत डिमांड भी अगर ग्रे मार्केट में बनती तो वो यहाँ पे मार्केट के ओवरऑल सेंटीमेंट के कारण यहाँ पे कम ही दिखाई दे रही है। हालांकि जीएमपी जो होता है वो सिर्फ एक अंदाज़ा होता है, ये कोई गारंटी नहीं होती है, ये चेंज होता रहता है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। नाउ अगर हम इस कंपनी के बिजनेस के बारे में बात करें तो NTPC Green Energy ये एनटीपीसी लिमिटेड की सब्सिडरी है और ये कंपनी लगभग सिर्फ 2 साल ही पुरानी है, 2022 में स्टार्ट हुई थी। तो NTPC Green Energy ये यहाँ पे रिन्यूएबल सोर्सेज से यहाँ पे बिजली यानी एनर्जी बनाने का काम करते हैं और ये मेनली सोलर और विंड एनर्जी पे काम कर रहे हैं और आने वाले टाइम में ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स पे भी काम करेगी। इसकी जो करंट प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो यहाँ पे 3.6 गीगावाट की है और कंपनी का टारगेट है इसको फाइनेंशियल ईयर 32 तक 60 गीगावाट तक पहुंचाने का। और NTPC Green Energy ये गवर्नमेंट सेक्टर की एक बड़ी कंपनी है। गवर्नमेंट भी रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। इनका टारगेट भी है 0% कार्बन एमिशन बाय 2050। और अगर हम इस सेक्टर की बात करें, रिन्यूएबल एनर्जी का जो सेक्टर है इसका फ्यूचर यहाँ पे काफ़ी ब्राइट है, क्योंकि जैसा हम जानते हैं फॉसिल फ्यूल जिससे अभी बिजली बनाई जाती है, धीरे धीरे हम यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हमें इस सेक्टर में देखने को मिल सकती है।
चलिए अब हम इसके फाइनेंशियल्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम इसके एसेट्स की बात करें तो एसेट्स में हमें इसके काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को यहाँ पे मिल रही है। एफ वाई ट्वेंटी फोर में कंपनी के एसेट्स थे यहाँ पे twenty seven thousand two hundred six crore के आसपास। हालांकि इस कंपनी का सिर्फ दो साल का ही डेटा है क्योंकि दो साल पहले ये कंपनी बनी है। रिवेन्यू की बात करें तो रिवेन्यू में भी हमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल रही है। एफ वाई ट्वेंटी फोर में कंपनी का रेवेन्यू था यहाँ पे टू थाउजेंड करोड़ के आसपास। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो कंपनी लास्ट टू ईयर्स में प्रॉफिट में है। एफ वाई ट्वेंटी थ्री में कंपनी का प्रॉफिट था यहाँ पे वन सेवेंटी वन करोड़ के आसपास और एफ वाई ट्वेंटी फोर में वो बढ़ के हो गया थ्री हंड्रेड फोर्टी फोर करोड़ के आसपास। तो प्रॉफिट में भी काफ़ी बढ़िया ग्रोथ हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। और प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो वो भी यहाँ पे कंपनी का बढ़िया है, सिक्सटीन परसेंट के आसपास है। नेटवर्थ की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी फोर में वो यहाँ पे कंपनी की छः हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास है, which is good. Reserve and surplus है कंपनी के यहाँ पे एफ वाई ट्वेंटी फोर में पाँच सौ बारह करोड़ के आसपास। और टोटल बोरोविंग की बात करें तो कंपनी पे यहाँ पे अच्छी खासी बोरोविंग भी है। अभी करंटली कंपनी के ऊपर यहाँ पे करीब सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास डेट है और कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो भी यहाँ पे थोड़ा हाई है, वन पॉइंट नाइन वन है। जब डेट टू इक्विटी रेशियो यहाँ पे पॉइंट फाइव से कम होता है तो वो बहुत अच्छा माना जाता है। इसके बाद अगर हम इसके फंडामेंटल्स की बात करें तो कंपनी की R O E, R O N W and R O C यहाँ पे कम है और कंपनी का जो पी ई रेशियो यानी प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो यहाँ पे वन फोर्टी एट के आसपास है। और अगर हम इसे इसके पीयर से कंपेयर करें तो अदानी ग्रीन एनर्जी का पी रेशियो यहाँ पे टू सिक्सटी के आसपास है और रिन्यू एनर्जी ग्लोबल का जो पी है वो यहाँ पे फिफ्टी के पास है। तो इसके जो दो लिस्टेड पीयर्स हैं, अदानी ग्रीन एनर्जी के कंपैरिजन में तो इसकी वैल्यूएशन यहाँ पे कम नजर आ रही है और रिन्यू एनर्जी के मुकाबले जो इसकी वैल्यूएशन है वो यहाँ पे थोड़ी हाई नजर आ रही है। तो इसकी वैल्यूएशन को हम यहाँ पे ठीक ठीक बोल सकते हैं। इंडस्ट्री के कंपेरिजन में ऐसा भी नहीं बोल सकते कि बहुत ज़्यादा है, ऐसा भी नहीं कह सकते कि बहुत कम है। हालांकि मेरे अकॉर्डिंग और ज़्यादा बेटर वैल्यूएशन इसकी यहाँ पे की जा सकती थी और ज़्यादा अट्रैक्टिव प्राइस पे इसको यहाँ पे लेके आ सकते थे। जैसे हम इस आईपीओ का एनालिसिस कर रहे हैं वैसे ही इन्वेस्टिंग में सही डिसीजन लेना भी जरूरी है। इसलिए मैं बताना चाहता हूं आपको नए स्टॉक एज के बारे में जो अब और भी पावरफुल हो गया। चाहे आप एक्सपीरियंस इन्वेस्टर हो या बिगिनर, इस रीडिजाइन प्लेटफॉर्म पे कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो आपकी इन्वेस्टिंग जर्नी को नेक्स्ट लेवल पर ले जाएंगे। सबसे पहले है एडवांस एनालिटिक्स, जो आपको स्मार्टर इंसाइट्स के साथ स्टॉक्स को डिस्कवर करने में हेल्प करता है। फिर एनहेंस स्टॉक ट्रैकिंग फीचर, जो रियल टाइम अपडेट्स और पर्सनलाइज वॉच लिस्ट के साथ आपको उन स्टॉक्स पर नजर रखने में हेल्प करता है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप इंडस्ट्री वाइज स्टॉक एनालाइज करना पसंद करते हैं तो यूनिवर्सल सेक्टर स्कैनर्स के साथ आप इजीली अलग अलग इंडस्ट्रीज के स्टॉक्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। पिछली बार आप में से काफ़ी लोगों ने इसके प्रीमियम के ट्रायल वर्जन का फ़ायदा उठाया था, आप लोगों को वो बहुत पसंद भी आया था। लेकिन तीस दिन के बाद काफ़ी लोगों ने पर्सनली मुझे बोला कि नेक्स्ट मंथ से थ्री नाइन्टी नाइन का चार्ज लगेगा और आप लोग कोई अल्टरनेट ऑफर चाहते हो, तो मैं और स्टॉकएज मिलके आप लोगों के लिए एक्सक्लूसिव और ज़बरदस्त डील लेके आए हैं। अब आपको प्रीमियम का मंथली प्लान 400 में नहीं बल्कि 125 में मिलेगा। जी हाँ, स्टॉकएज दे रहा है अपना एनुअल प्लान जो नॉर्मली थ्री थाउजेंड रुपीज़ का होता है, लेकिन मेरा coupon code EDGE50 डालोगे तो ये आपको 50% डिस्काउंट पर मिलेगा। मतलब जो मंथली प्लान आपको 400 पर मंथ रिन्यू करना पड़ता था, अब वो सिर्फ one twenty five rupees per month हो जाएगा पूरे साल के लिए। लेकिन ये ऑफर सिर्फ पहले 200 लोगों के लिए है, तो जल्दी करें। और जो लोग ये ऑफर पिछली बार मिस कर गए थे उनके लिए भी खुशखबरी है। मैंने स्पेशली अपने कोड SUNIL100 को रिन्यू करवाया, तो इसे यूज करके आपको प्रीमियम का 30 दिन का फ्री ट्रायल पीरियड मिल जाएगा अगर आपने ये ट्रायल पहले नहीं लिया था। मेरी मानो इससे अच्छी डील और कहीं नहीं मिलेगी, तो जल्दी अपना स्पॉट पकड़ लो और इस ज़बरदस्त ऑफर का फायदा उठाओ। चलिए अब हम वीडियो में वापस आते हैं और NTPC Green Energy के आईपीओ की डिटेल्स की बात कर लेते हैं। इसका प्राइस बैंड यहाँ पे 102 से 108 रुपए पर शेयर का रखा गया है। टोटल इशू साइज यहाँ पे है 10,000 करोड़ रुपए का और ये पूरा का पूरा यहाँ पे फ्रेश इशू होने वाला है। एम्प्लॉइज के लिए यहाँ पे 5 रुपए का डिस्काउंट भी दिया गया है। शेयर होल्डर कोटा यहाँ पे 10% का रखा गया है और रिटेल कैटेगरी के लिए भी यहाँ पे 10% के शेयर्स ऑफर किए गए। एक लॉट में यहाँ पे 138 शेयर्स रखे गए हैं, यानी आपको चौदह हज़ार नौ सौ चार रुपये मिनिमम पे करने पड़ेंगे इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। इस आईपीओ की जो टाइमलाइन होने वाली है उसको आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। 27 नवंबर को इस आईपीओ की लिस्टिंग होगी और आप 22 नवंबर शाम 5 बजे तक इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब हम कंक्लूजन की बात करते हैं कि इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए नहीं। मैं अपना ओपिनियन शेयर कर देता हूं, बट आपको कोई भी डिसीजन अपने अकॉर्डिंग अपना एनालिसिस करके लेना है। पहले लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो फर्स्ट पॉइंट GMP अगर हम इसका देखें तो वो कम है। मार्केट के सेंटीमेंट भी हमें यहाँ पे वीक देखने को मिल रहे हैं। दूसरा पॉइंट अगर हम बात करें इसकी एंकर लिस्ट की तो वो अभी तक आई नहीं है। जैसे ही इसकी एंकर लिस्ट आ जाती है तो उसका अपडेट भी मैं यहाँ पे दे दूंगा। तीसरा पॉइंट अगर हम बात करें इसकी वैल्यूएशन तो हमने देखा इसके पीयर के कंपैरिजन में इसकी ठीक ठीक वैल्यूएशन निकल के आ रही है, लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि इसका जो प्राइस बैंड है वो यहाँ पे अगर 55-60 रुपए के आसपास आता तो इसकी काफ़ी अच्छी, काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन यहाँ पे निकल के आती। यानी जैसा लोग पहले इससे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हमें काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन इसमें देखने को मिलेगी, काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस बैंड देखने को मिलेगा, उससे जो है थोड़ी हाई वैल्यूएशन लेके आए, यानी ठीक है और ज़्यादा बेटर वैल्यूएशन यहाँ पे की जा सकती थी। तो इस वैल्यूएशन के बाद इसका मार्केट कैप है जो यहाँ पे 91,000 करोड़ के आसपास हो जाएगा। तो ऑलरेडी ये इतने ज़्यादा साइज़ की कंपनी हो जाएगी, तो शॉर्ट टर्म में शायद हमें इसमें इतनी ज़्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। और फोर्थ पॉइंट हमारा आता है इसके डिमांड। तो बहुत सारे लोग इस आईपीओ का वेट कर रहे थे, तो डिमांड तो इस आईपीओ की अच्छी है, ठीक ठाक सब्सक्रिप्शन हमें इस आईपीओ में देखने को मिल सकता है। तो सारी चीज़ों को देखते हुए फिलहाल मुझे नहीं लगता कि इस आईपीओ से हमें 5 या 10% से ज़्यादा लिस्टिंग गेन की उम्मीद रखनी चाहिए। ये भी सिर्फ एक पॉसिबिलिटी है, मार्केट के सेंटीमेंट को देखते हुए शायद ये भी ना मिले। तो मैं तो पर्सनली अभी 2-3 दिन वेट करूंगा, देखूंगा आगे चीज़ें कैसी रहती हैं, फिर कोई डिसीजन बनाऊंगा। आप अपने अकॉर्डिंग अपना एनालिसिस करके यहाँ पे डिसीजन लीजिएगा। बाकी long term point of view से बात करते हैं तो सबसे पहले अगर पॉजिटिव्स की बात करें तो कंपनी जिस सेक्टर में है, कंपनी का फ्यूचर तो यहाँ पे ब्राइट लगता है। रिन्यूएबल एनर्जी का जो सेक्टर है, फ्यूचर में हमें इसमें काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। दूसरा पॉइंट है कि गवर्नमेंट की कंपनी है, गवर्नमेंट का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे इस कंपनी को रहने वाला है। और तीसरा पॉजिटिव पॉइंट है, कंपनी यहाँ पे कंसिस्टेंटली अपने ग्रोथ और एक्सपेंशन के प्लान बना रही है, यानी कंपनी का विजन यहाँ पे काफ़ी तेजी से ग्रोथ करने का है। बहुत ही जल्दी ये अपना आईपीओ भी लेके आ गए हैं। इसके बाद नेगेटिव्स की बात करें तो सबसे पहला नेगेटिव है कंपनी का हाई डेट। जैसे हमने देखा कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 1.91 का है, यानी नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा डेट यहाँ पे कंपनी पे देखने को मिल रहा है, तो ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है। उसके बाद एक और नेगेटिव पॉइंट यहाँ पे निकल के आता है, कंपनी का जो मेजर रेवेन्यू है 80-85% का जो रेवेन्यू है वो उसके टॉप 5 क्लाइंट से निकल के आता है, यानी कंपनी जो है वो अपने टॉप क्लाइंट्स पे हाईली डिपेंडेंट है। इसके बाद इसका पॉइंट आता है वैल्यूएशन का। जैसे हमने बात की कि जितना लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे कम वैल्यूएशन ये लेके आए हैं। वैल्यूएशन जो है वो इनकी और बेटर यहाँ पे हो सकती थी, और ज़्यादा अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे इसको लेके आ सकते थे, तो ये थोड़ा सा पर्सनली मुझे नेगेटिव लगा। पॉजिटिव्स नेगेटिव्स मैंने आपको दोनों बता दिए हैं, बाकी डिसीजन आपको अपने अकॉर्डिंग अपना एनालिसिस करके लेना। बाकी इससे रिलेटेड आने वाले अपडेट्स के लिए Telegram एंड व्हाट्सएप चैनल को फॉलो कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको इस आईपीओ के बारे में क्या लगता है, आप क्या करने वाले हैं, अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है सुनील, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.